नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे ab khulegi pol, जो कि बांकेलाल की कॉमिक्स है। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को 20 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। देखा महाराज, मैंने कहा था ना कि बांकेलाल आपकी जान का दुश्मन है। उसने आपको पगड़ा टोपी के हाथों किसान पगड़ पहनवा दिया, जिससे कि आप हल जोतते जोतते समाप्त हो जाएं और विशालगढ़ का सिंहासन बांकेलाल को मिल जाए। <laughs> बांकेलाल, तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना है? ये झूठ है महाराज। अगर ये झूठ है तो इसे कैसे पता चला कि तुम आकर हमें पहले खिचड़ी टोपी और फिर राक्षस के हाथों किसान पगड़ पहनवाओगे? इसने मुझे पहले ही बता दिया था कि तुम ऐसा करने वाले हो। ओह, इसका मतलब इसने मेरी और पगड़ा टोपी की बातचीत सुन ली थी। बांकेलाल, अतिशीघ्र सफाई पेश करो, अन्यथा मैं तुम्हें हिरासत में लेने का आदेश दूंगा। <laughs> अब फंसा है बच्चू। वो मैं, मैं, मैं महाराज, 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 ये देखिए, ये तो कोई संदूक है। संदूक? इसे बाहर निकलो आओ। मगर वो एक संदूक नहीं बल्कि वैसे तीन और संदूक भी खुदाई से निकाले गए। इन संदूकों में क्या होगा, इन्हें खोलकर देखते हैं। चारों संदूकों को खोले जाते ही इतना विशाल खजाना, इसमें क्या लिखा है? पुत्र विक्रम सिंह, ये खजाना हमने तुम्हारे लिए रख छोड़ा है, जो एक न एक दिन वक्त आने पर स्वयं तुम्हें प्राप्त होगा। जिसकी मदद से ये खजाना तुम्हें प्राप्त होगा उसका नाम प और ब से आरंभ होगा। <laughs> सुखी रहो, तुम्हारा जक्कर दादा राजा खड़खड़ाक सिंह। प से हुआ पगड़ा टोपी और ब से हुआ <laughs> मेरा प्यारा बांकेलाल। <laughs> पुच्ची बेड़ा गर्क। सेनापति, देखा, और तुम कहते थे कि बांकेलाल मेरा शत्रु है। किसी दूसरे अवसर की तलाश करूंगा। मुझे मालूम था कि बांकेलाल मेरा अहित कभी नहीं कर सकता। <laughs> मुच्छर, एक बक्सा मुझे दे। खजाने के सभी बक्से राजकोष में जमा करा दो, सिर्फ मुद्राओं वाले बक्से को छोड़कर। <laughs> वो क्यों महाराज? ओह, मुच्छड़ अवश्य ही वो बक्सा मुझे देगा। मुद्राएं कल मैं और बांकेलाल निर्धन और जरूरतमंद लोगों में बांटेंगे। <laughs> सत्यानाश हो तेरा मुच्छड़। प्रबंध मंत्री, तुम जल्दी से राज मजदूरों का प्रबंध करके इस फर्श को ठीक करवाओ। इ-, इ-, इसमें सिर्फ एक ही भला काम हुआ, अगर ये खजाना ना मिलता तो मेरा बचना मुश्किल था।
अगले दिन, बाकेलाल, ये मुद्राएं तुम्हारे कारण ही मिली है, इसलिए पहला कल्याण तुम्हारे ही हाथों होगा। <laughs> बच्चू, कल्याण तो मैं तेरा भी अब बहुत जल्दी करूंगा। <laughs> बाकेलाल जी, मुट्ठी तो पूरी भरी होती। बोलो बाकेलाल जी की जय। राजा बाकेलाल बोलो कमबख्तो। नहीं, मैं अपने धन की इतनी सारी बर्बादी नहीं देख सकता। महाराज की जय हो। बाके बहाना बनाकर निकल लिया। मुझे कुछ करना होगा जिससे कि ये भीड़ यहाँ से छट जाए और मुद्राएं मेरे हाथ लग जाए। ओह, लाल मिर्ची जिन्हें सुखाने के लिए डाला गया है ताकि बाद में कूटी जा सके। <laughs> अगर मैं इन सूखी मिर्चियों पर सूखी घास का गट्ठर डालकर उसमें आग लगा दूं, आग तो उसके तेज धुएं से भिड़ जाएगी। आग के तेज धुएं से भिड़ जाएगी भाग। <laughs> भड़क और भड़क ताकि घना धु ताकि घना धुआं फैल जाए और मुद्राएं मुझे मिल जाए। <laughs> फिलहाल मुद्राएं लेने की बारी उस रहस्यमय व्यक्ति की थी। अपनी झोली फैलाओ भैया, ताकि मैं स्वर्ण मुद्राओं को तुम्हारी झोली में डाल दूं। <laughs> मैं तो <laughs> मृत्यु तेरी झोली में डालने आया हूं। मेरा नाम है मधुमक्खा। <laughs> मेरे डंक में है विष, जो अब मैं तुझे चुभोऊंगा। <laughs> सैनिकों, सैनिक तो आए, किंतु मेरे पंखों में तो चलती है त्रियु आंधी। मेरे पंखों में से चलती है त्रियु आंधी। <laughs> सैन, सेनापति सेनापति जो कुछ ज्यादा ही पास चला आया था, मधुमक्खा के पंखों की चोट से उछलकर नीचे गिरा। तड़ाक! आ! <laughs> राजा, अब नहीं बचेगा तू। राजा विक्रम सिंह ने मुद्राओं से भरा बक्सा मधुमक्खा पर खींच मारा। तड़ाक! बचेगा तो अब तू नहीं दोस्त। उफ, अब मैं तुझे और भी बुरी तरह मारूंगा। अब मैं तुझे और भी बुरी मौत मारूंगा। लेकिन इससे पहले कि वो राजा को डंक चुभो देता, ओह, ये ध्रुव कहां से आ गया? अछू! <coughs> मिर्च वाले धुएं के असर से मधुमक्खा को छिड़ गई तीव्र खांसी। <coughs> खांसते खांसते <coughs> ओह, मेरा डंक खांसी के झटकों से टूट गया। मेरी जान मेरे डंक में ही थी। आ! बांके की योजना सफल हो चुकी थी। <laughs> सब भाग गए। अब मैं जाकर अपना धन वाला बक्सा उठा लाऊं। बांके अनुमान लगाकर बक्से तक पहुंच गया और वाह, ये तो अभी भी बहुत भारी है। <laughs> बाके बाकेलाल बक्से को घसीटकर घने धुएं से दूर खींच लाया। उफ, सांस फूल गई। हम्फ, अब इसे एक बार खोलकर देख लूं, फिर इसे अपने कक्ष में ले जाकर रख दूंगा। मुद्राओं का बक्सा खोलते ही मुद्राएं मुच्छड़ में कैसे बदल गई। <laughs> बाकेलाल, तुम्हें कैसे पता लगा कि उस शैतान मधुमक्खा और धुएं से बचने के लिए मैं बक्से में छिप गया हूं? <laughs> पता होता तो बक्से को ले जाकर गंदे नाले में ना बहा देता। तभी परवन मंत्री भी वहां आ पहुंचा। महाराज, अगर आज बाकेलाल जी मिर्ची जलाकर धुआं पैदा ना करते तो मधुमक्खा अवश्य ही आपको डंक चुभोकर आपका आहित कर डालता। <laughs> किंतु बाकेलाल, तुम्हें कैसे पता चला कि मधुमक्खा का डंक धुएं के प्रभाव से ही टूटेगा और वो मर जाएगा? पता होता तो मैं धुआं क्यों करता? थोड़े से लालच के कारण मैं राजा बनते बनते रह गया। शंकर भगवान वाले बहाने से विक्रम सिंह को संतुष्ट करने के बाद इसके शव को इसी बक्से में भर दो, मैं इसे काली घाटी में ले जाकर फेंकूंगा। शव को काली घाटी में फेंकने का तो सिर्फ बहाना है, दरअसल मैं किसी एकांत स्थान पर जाकर मुच्छड़ की मृत्यु की नई योजना सोचूंगा। <laughs> मुझे इसका पीछा करना चाहिए। बाकेलाल काली घाटी आ पहुंचा और पहले इस बक्से को काली घाटी में फेंक दूं। बाकेलाल का भाग्य शायद उसका साथ देने वाला था। वो बक्सा एक मटके पर जा गिरा और फिर <laughs> मैं घूमू गोल गोल हूं, मैं घूमू गोल गोल हूं, क्या चाहिए तुझे? बोल बोल। बाप रे, ये क्या है? मेरा नाम है घुमक्कड़, मुझे पता है तेरा नाम है बाकेलाल। <laughs> तुम्हें मेरा नाम कैसे मालूम है? बाकेलाल, मैं बहुत शैतान था, मुझे लोगों की वस्तुएं उड़ाकर ले जाने में बहुत आनंद आता था। मैं नदी में नहाते लोगों के वस्त्र अपनी आंधी में उड़ाकर ले जाता था। हमारे वस्त्र बिना वस्त्रों के हम घर कैसे लौटेंगे? पत्ते लपेटकर। <laughs> एक बार मैं चिल्पो एक बार मैं चिल्पो नदी में स्नान करते ऋषि तुंगनाथ के वस्त्र उड़ा कर ले गया। अरे दुष्ट, मेरे वस्त्र लौटा दे। मैंने वस्त्र ना लौटाए। ऋषि ने मुझे कैद मटकी में कैद कर लिया। दुष्ट, अब तू इसी में कैद रहेगा। नहीं, इससे बाहर निकलने का कोई उपाय ऋषिवर? ये मटकी एक दिन बाकेलाल नामक एक नेक इंसान के कारण फूटेगी, तब तू इसमें से स्वतंत्र होगा। उसके बाद तुझे उसकी एक इच्छा पूर्ण करने के बाद अपना शेष जीवन लोगों की सेवा करते हुए बिताना होगा।
बाकेलाल, जल्दी से बता कि मैं तेरी कौन सी एक इच्छा पूर्ण करूं? मेरी तो एक ही इच्छा है। <laughs> बाके द्वारा अपनी इच्छा जाहिर करते ही तो फिर ठीक है, इसी घाटी में एक राक्षस मटकी भी पड़ी है, उसमें राक्षस खूड़ासुर की आत्मा कैद है। ये ले गजरा बरेली वाला, तू इसे विक्रम सिंह की कलाई में पहना देना। फिर मैं राजा विक्रम सिंह को लाकर इस मटकी पर पटक दूंगा, जिससे मटकी फूट जाएगी और गजरे के प्रभाव से राक्षस की आत्मा विक्रम सिंह के शरीर में चली जाएगी और विक्रम सिंह बन जाएगा राक्षस। वाह, बड़ा मजा आएगा। अब तुम मेरे पीछे आ जाओ, मैं मैं जिसकी कलाई में गजरा बांध दूं वही विक्रम सिंह होगा। <laughs> ओहो, एक और सुनहरा अवसर मेरे हाथ लगा है, गद्दार बाकेलाल की पोल राजा राजा के सामने खोलने का, मैं इसे नहीं चूकूंगा। <laughs> बाकेलाल से पहले पहुंचा सेनापति। सब कुछ बताने के बाद मैंने अपनी आंखों से ना देखा होता तो कदापि ऐसा ना कहता। महाराज, बाकेलाल आता ही होगा, आते ही वो आपकी कलाई में फूलों का गजरा बांध देगा। <laughs> बाकेलाल आता ही होगा, मैं चलता हूं। महाराज, जल्दी से अपनी कलाई आगे करें। मगर क्यों बाकेलाल? ये साधारण फूलों का गजरा नहीं है, इसकी सुगंध से शत्रु आसपास भी नहीं फटकता। <laughs> ठीक तभी <laughs> बाकेलाल, अब तू फिक्र मत कर, मैं आ गया इसे ले जाने। बाकेलाल, ये क्या है? महाराज, वो <laughs> देखते ही देखते घुमक्कड़ ने विक्रम सिंह को अपनी कैद में ले लिया। बाकेलाल, बचाओ! अब जब मुच्छड़ राक्षस बनकर लौटेगा तो लोग उसे पत्थर मार मार कर उसे मार ही डालेंगे। <laughs> घुमक्कड़ ने विक्रम सिंह को काली घाटी में राक्षस मटकी के ऊपर ला पटका। खड़ा धड़ा <laughs> फूट गई मटकी। अब बाकेलाल जाने और उसका काम, मैं तो चला सराफत की जिंदगी बसर करने। <laughs> मुझे कहते हैं खुरासुर। खुरासुर की आत्मा विक्रम सिंह के शरीर में समा गई। अब मैं तेरे शरीर में अस्थायी निवास करूंगा। <laughs> सेनापति ठीक कहता था। फिर देखते ही देखते मैं राक्षस बन गया। बहुत भूख लगी है, चलूं पहले नगर में चलकर मांस मंदिरा का सेवन करूं। काश मैं पहले ही सेनापति की बात मान लेता, होना पदकी होऊंगा। अरे राक्षस आ गया। बाकेलाल को तो इसी पल की प्रतीक्षा थी। ओह, आ गया विक्रमासुर। <laughs> परंतु लोग उसे देखकर भयभीत होकर भाग रहे हैं, जबकि मैं तो इसे पिटवाना चाहता हूं। <laughs> मैंने ईंट पत्थरों का इंतजाम कर रखा है। <laughs> मुझे मांस और मदिरा चाहिए और मुझे चाहिए अपने पांच हजार एक बानों के लिए निशाने। एक मुसीबत कम नहीं हुई थी कि अब दूसरी आ गई। बाकी भी ईंट रोडी पत्थर लेकर आ पहुंचा। अरे ये दूसरा राक्षस बानासुर कौन है? बानासुर ने अपने विशाल धनुष से पांच हजार बाण एक साथ छोड़े। पांच हजार एक पांच हजार एक बाण पांच हजार एक छातियों में व्यवस्थ होते हैं होने पर मैं अमर हो जाऊंगा। <laughs> लेकिन ये क्या, बाण विशालगढ़ के नागरिकों के स्थान पर सीधे जाकर लगे विक्रमासुर को। अरे ये क्या, ये सारे बाण तो मेरे ही किसी भाई को लग गया, ये तो अपशकुन हो गया। साय साय खच खच आ। बांकेलाल की तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। सभी पांच हजार एक बाण मोटे को लग गए। <laughs> तो अब इन पत्थरों का क्या करूंगा? सेनापति रानी को लेकर आ पहुंचा। वो देखिए महारानी जी, अनर्थ हो गया और बांकेलाल राक्षस बन चुके महाराज को पत्थर मारने वाला है। इन्हें बानासुर को मारकर वह वाही लूटता हूँ ताकि विशालगढ़वासी मुझे इसी समय अपना राजा घोषित कर दे। <laughs> तड़ाक आ! ये पत्थर तो शंकर भगवान के मंदिर के अहाते के मालूम पड़ते हैं, क्योंकि इसकी चोट से मुझे कमजोरी आ रही है, मैं गिर रहा हूँ। आ! बांकेलाल जी ने उसे पत्थर मारा तो वो गिर पड़ा। उसे हम भी पत्थर मारते हैं। नागरिकों ने पत्थर मार मार कर राक्षस को धराशायी कर दिया। मेरी मृत्यु शंकर भगवान के मंदिर में बिखरे पड़े इन्हें ईंटें पत्थरों से होनी थी, किंतु ओह, उस राक्षस की कलाई में भी भगवान शंकर को अर्पित किए गए पुष्पों का गजरा बंधा है। उसी के प्रभाव से मेरे छोड़े सभी बाण सभी बाण उसे जा लगे। तो फिर मुच्छर अभी तक मरा क्यों नहीं? ये गजरा तोड़ देता हूँ ताकि शंकर भगवान के पुष्पों का प्रभाव खत्म हो जाए और बाणों का असर होना शुरू हो जाए। <laughs> इस कहानी को यहीं खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट थ्री में। तो मिलते हैं इसके तीसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और जहां इस वीडियो की जरूरत हो वहां इसको शेयर जरूर कर देना। Thanks for watching my videos.